नमस्कार, हिमाचल बुलेटिन में आपका स्वागत है। कोरोना के खिलाफ जीतेंगे हम ये लड़ाई, टीका लगवाने में ही है सबकी भलाई। 18 वर्ष से अधिक आयु के व्यक्ति टीकाकरण के लिए पंजीकरण करवाएँ। पंजीकरण के लिए www.cowin.gov.in अथवा self registration dot CoWIN dot gov dot in पर लॉगिन कर अपना मोबाइल नंबर दर्ज करें। मोबाइल पर प्राप्त ओटीपी नंबर दर्ज करें और सत्यापित करें। फॉर्म के अनुसार विवरण भरें और स्वयं को पंजीकृत करें। टीकाकरण के उपरांत भी तीन बहुमूल्य नियम अवश्य अपनाएँ। हमेशा मास्क पहनें, अपने हाथ साबुन और पानी से नियमित तौर पर अच्छी तरह धोएँ, दूसरों से उचित दूरी बनाकर रखें। अब पेश हैं आज के समाचार। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने कोविड 19 की दूसरी लहर के बीच देश के लिए राहत पैकेज की घोषणा करने के लिए केंद्रीय वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमण और केंद्रीय वित्त और कॉरपोरेट मामले राज्य मंत्री श्री अनुराग ठाकुर का धन्यवाद किया। आज शिमला में पत्रकारों से अनौपचारिक बातचीत करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा।
मुझे इस बात की प्रसन्नता है कि आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में पूरे भारत वर्ष में कोविड के संकट को ठीक तरह से हैंडल करने के लिए बेहतरीन काम हुआ है और उसके साथ साथ में जो कोविड के कारण जो हमारी आर्थिकी प्रभावित हुई है हर हर एक वर्ग की, किसी न किसी तरह से पैकेज दे करके किसी न किसी तरह से मदद का कोई रास्ता निकाल करके मदद करने की कोशिशें हुई हैं और उसमें एक पहल जो है मुझे लगता है कि जो पिछले कल घोषणा हुई है हमारे केंद्रीय वित्त मंत्री, वित्त मंत्री के साथ जो है वो वित्त राज्य मंत्री दोनों ने उसकी घोषणा की। मैं इसका हृदय से स्वागत करता हूँ और लगभग पूरे देश भर के लिए छः लाख उनतीस हज़ार करोड़ रुपए की एक बहुत बड़ी एक पैकेज की जो अनाउंसमेंट हुई है, जिसका पूरे देश भर में अभिनंदन हुआ है, स्वागत हुआ है। और मैं भी हिमाचल प्रदेश सरकार की ओर से, हिमाचल प्रदेश की जनता की ओर से उसमें हार्दिक अभिनंदन करता हूँ और स्वागत करता हूँ। निश्चित रूप से कोविड के कारण जो इकोनॉमी प्रभावित हुई है, जो लोग प्रभावित हुए हैं, उनको इसमें बहुत बड़ी राहत होगी। इसमें दो तीन चीज़ों का मैं जिक्र ज़रूर करना चाहूँगा पर्टिकुलरली। उसमें एक तो सबसे बड़ी बात है कि जो हेल्थ सेक्टर में जो पचास हज़ार करोड़ रुपए की जो जो बुनियादी ढांचे को स्ट्रेंथन करने के लिए, मजबूत करने के लिए इसमें इस पैकेज के माध्यम से जो घोषणा हुई है वो एक बहुत सराहनीय कदम है। सबसे बड़ी बात है कि कोविड को हैंडल करने, क्योंकि सेकंड फेज़ का कोविड का ये दौर अभी जो चला हुआ है, लगभग लगता है कि अब समाप्त होने वाला भी है, तो इस दौरान जो हेल्थ सेक्टर में इंफ्रास्ट्रक्चर को स्ट्रेंथन करने की जो ज़रूरत है उसके लिए इसमें बहुत बड़ी मदद होगी। जिस प्रकार से कहा जा रहा है कि थर्ड वेव भी आने वाली है, ऐसी बातों को ध्यान में रखते हुए आने वाले समय के लिए हमको जो तैयारी करनी है उसके लिए एक बहुत बड़ी एक पहल है। और उसी तरह से दूसरा जो हमारा सेक्शन जो हमारा एमएसपी जिसको बोलते हैं, और उस सेक्टर में भी जो दो प्रतिशत से कम ब्याज दर पर जो है वो अधिकतम एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये का ऋण मिल सकेगा। ये भी एक बहुत, क्योंकि हिमाचल तो बहुत ज़्यादा हमारा जो है वो मेजॉरिटी हिमाचल प्रदेश का जो जितना भी हमारा उद्योग का सेक्टर आता है, इंडस्ट्रियल सेक्टर आता है, उसमें एमएसपी ही ज़्यादा है। उस दृष्टि से मैं समझता हूँ कि ये भी एक बहुत बड़ी मदद हिमाचल प्रदेश के लिए हमारे लिए इसमें होगी। और उसी प्रकार से टूरिज़्म के सेक्टर में भी मैं ऐसा मानता हूँ, क्योंकि हिमाचल प्रदेश एक टूरिज़्म की दृष्टि से एक बहुत महत्वपूर्ण राज्य है पूरे देश भर में, और यहाँ इसमें जो 100 प्रतिशत गारंटी ऋण के साथ पर्यटन को पुनर्जीवित करने की जो योजना, होटल व्यवसायियों को अपना व्यवसाय सुचारू रूप से चलाने में काफ़ी मदद मिलेगी और उसमें ग्यारह हज़ार से अधिक जो पंजीकृत पर्यटक, गाइड, यात्रा और पर्यटन हितधारकों को वित्तीय सहायता से भी युवाओं को स्वरोजगार का जो है वो एक रास्ता खुलेगा। ये मुझे लगता है कि हिमाचल की दृष्टि से बहुत इम्पोर्टेंट है, उसमें हिमाचल प्रदेश को बहुत बड़ा उसका लाभ होगा। एक जो आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना को जो है 30 जून 2021 से 31 मार्च 2022 तक बढ़ाने का जो केंद्र ने निर्णय लिया, ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण निर्णय है और उसमें लगभग अस्सी हज़ार जो है इंस्टीट्यूशन को जो है उसमें उसमें जो है उसमें लाभ मिलेगा। ये भी मैं आपके बीच में कहना चाहता हूँ।
भारी संख्या में पर्यटकों के हिमाचल आगमन से संबंधित पत्रकारों द्वारा पूछे गए एक प्रश्न के जवाब में मुख्यमंत्री ने कहा,
हमारी कोशिश यही है कि हिमाचल प्रदेश में पर्यटक भी आए, लेकिन पर्यटक आने के साथ साथ में कोविड के जो हमारे नॉर्म्स हैं, जो हमारा प्रोटोकॉल है, उसका भी पालन हो। उस दृष्टि से हम सुनिश्चित कर रहे हैं कि जितना संभव हो सके हर पर्यटक जो जहाँ जहाँ भी आ रहे हैं उनको पुलिस डिपार्टमेंट की ओर से, होटल की जो मैनेजमेंट है जहाँ वो ठहर रहे हैं उनके माध्यम से सारी चीज़ों को अवगत कराया जा रहा है और काफ़ी लोग उसमें कोऑपरेट भी कर रहे हैं, मास्क पहन करके हैं। लेकिन इतना ज़रूर है कि नंबर ज़्यादा कई जगह आने के कारण वो क्राउड की शेप में दिख रहा है, उसमें और ज़्यादा सावधानी बरतने के लिए हमने कहा है जहाँ भी पुलिस फोर्स को भी लगाने की आवश्यकता है और उसके साथ साथ में और जो होटल की जो हमारी एसोसिएशंस हैं उनसे भी अपील की है हमने कि भी आप लोग भी इसमें सहयोग करिए और पर्यटक जो आ रहे हैं उनसे भी मैं आपके माध्यम से अपील करता हूं, आप आइए, स्वागत है आपका, लेकिन उसके बावजूद यहाँ आकर के जो है वो प्रोटोकॉल जो कोविड का है उसका पालन निश्चित रूप से करें।
मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने आज राज्य में खनन संबंधी गतिविधियों से जुड़े मुद्दों पर आयोजित बैठक की अध्यक्षता करते हुए अधिकारियों को राज्य में अवैध खनन करने वाले लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि ऊना जिला की स्वां नदी और जिला कांगड़ा का मंड क्षेत्र अवैध खनन की दृष्टि से अधिक संवेदनशील है। राज्य सरकार ने खनिज परिवहन और अवैध खनन को रोकने के लिए ऊना जिला में पाँच पड़ताल चौकियाँ स्थापित की है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य सरकार ने नगर निगम व समितियों के अधिकार क्षेत्र के दो किलोमीटर के दायरे और नगर पंचायत के एक किलोमीटर दायरे में संबंधित निगम व समिति से अनापत्ति प्रमाण पत्र के बिना खनन पट्टे को अनुमति नहीं देने का निर्णय लिया है। इसी प्रकार किसी भी जलापूर्ति और सिंचाई योजना के 200 मीटर के दायरे और पुलों की धारा के विरुद्ध और धारा के प्रवाह की ओर 200 से 500 मीटर के दायरे में खनन संबंधी गतिविधियों की अनुमति नहीं होगी। श्री जयराम ठाकुर ने कहा कि प्रदेश सरकार ने अवैध खनन से अधिक कड़ाई के साथ निपटने के लिए दंड का प्रावधान भी किया है। अवैध खनन में शामिल व्यक्ति के खिलाफ पाँच लाख रुपए का जुर्माना और दो वर्ष तक की कैद का प्रावधान किया गया है। उन्होंने कहा कि सरकार सीमावर्ती क्षेत्रों में और अधिक खनन पड़ताल चौकियाँ स्थापित करने पर विचार करेगी। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर की उपस्थिति में आज शिमला में प्रदेश सरकार और Messrs S M P P private India limited के बीच प्रदेश में टैंक और तोपों के लिए एम्यूनिशन निर्माण इकाई स्थापित करने के लिए पाँच हजार करोड़ रुपए का समझौता ज्ञापन हस्ताक्षरित किया गया। इस औद्योगिक परियोजना से लगभग पचासी सौ लोगों को प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार मिलेगा। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने 30 जून को सेवानिवृत्त होने जा रहे हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश एल नारायण स्वामी के सम्मान में आज शिमला में हाई टी का आयोजन किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि न्यायाधीश स्वामी का हिमाचल प्रदेश के उच्च न्यायालय के रूप में एक वर्ष नौ माह का कार्यकाल राज्य के इतिहास में दर्ज किया जाएगा, क्योंकि उन्होंने अपने कार्यकाल के दौरान लोगों को शीघ्र न्याय दिलाने और न्यायिक मामलों के त्वरित निपटारे के लिए गंभीर प्रयास किए। श्री जयराम ठाकुर ने कहा कि ये मुख्य न्यायाधीश नारायण स्वामी के प्रयासों के कारण ही ये संभव हुआ है कि नाहन, शिमला और किन्नौर में पोस्को अधिनियम के अंतर्गत तीन फास्ट ट्रैक न्यायालय स्थापित किए गए। उनकी पहल के कारण ही राज्य के दुर्गम क्षेत्रों में आधुनिक तकनीक युक्त न्यायिक भवन का निर्माण संभव हुआ। मुख्यमंत्री ने कहा कि हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय की सिफारिशों के कारण प्रदेश सरकार ने तीन अतिरिक्त जिला एवं सत्र न्यायालय, तीन फैमिली कोर्ट, सात नागरिक न्यायालय और छह फास्ट ट्रैक कोर्ट स्थापित किए गए हैं। श्री जयराम ठाकुर ने न्यायमूर्ति एल नारायण स्वामी के स्वस्थ जीवन व दीर्घायु की कामना की। मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति एल नारायण स्वामी ने उनके सम्मान में हाई टी के आयोजन के लिए प्रदेश सरकार और विशेषकर मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर का आभार व्यक्त किया।
हरियाणा पुलिस के महानिदेशक श्री मनोज यादव ने आज शिमला में मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर से भेंट की। हिमाचल प्रदेश के पुलिस महानिदेशक श्री संजय कुंडू भी उनके साथ उपस्थित थे। श्री मनोज यादव ने मुख्यमंत्री को दोनों पड़ोसी राज्यों के पुलिस बलों द्वारा अंतर्राज्यीय सहयोग, विशेषकर नशीले पदार्थों की तस्करी तथा संगठित अपराधों की रोकथाम के लिए किए जा रहे उपायों के बारे में जानकारी दी। दोनों राज्यों के पुलिस महानिदेशकों ने मुख्यमंत्री को उच्च स्तरीय सहयोग प्रदान करने का आश्वासन दिया ताकि असामाजिक गतिविधियों को समय पर रोका जा सके। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा दोपहर दो बजे जारी बुलेटिन के अनुसार प्रदेश में कोरोना संक्रमण की जांच के लिए आज दो हज़ार एक सौ बावन लोगों के सैंपल लिए गए, जिनमें से आठ सौ सैंतीस लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है, जबकि एक हज़ार तीन सौ एक लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है। अभी तक चौबीस लाख बारह हजार सात सौ बारह लोगों की जांच की जा चुकी है, जिनमें से बाईस लाख नौ हजार पाँच सौ अड़सठ सैंपल की जांच नेगेटिव पाई गई है। प्रदेश में कुल दो लाख एक हजार आठ सौ तैंतीस लोगों में कोरोना वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है, जिनमें से एक लाख छियानवे हजार आठ सौ छब्बीस लोग इस बीमारी से ठीक हो चुके हैं और एक हजार पाँच सौ अठारह व्यक्ति उपचाराधीन हैं। हिमाचल बुलेटिन देखने के लिए सब्सक्राइब करें YouTube channel DPR Himachal, follow करें Twitter at DPR HP, like करें Facebook page information and public relations department Himachal Pradesh, visit करें वेबसाइट www.himachalpr.gov.in। इस अंक में इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात, दीजिए इजाजत, नमस्कार।